Viz का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Viz जो है एक लैटिन वर्ड है, इसे videlicet बोला जाता है लैटिन में, और इसकी ही एक एब्रीविएशन है, यानी कि इसी के शॉर्ट रूप में Viz की तरह इस्तेमाल किया जाता है। और इसका मतलब होता है कि जैसे हम ये बताना चाहें कि जैसे यहाँ ये ये चीज़ें मिलती हैं और फिर उन चीज़ों के नाम बताएं तो उसको Viz करके बताया जाता है। यानी कि जैसे हम ये कहें कि ये जो स्टोर है यहाँ पर खूब सारे फ्रूट्स मिलते हैं, जैसे कि एप्पल्स, बनानाज एंड ऑरेंजेस, तो हम कहेंगे the store offers various fruits viz apples, bananas and oranges. या अगर हम ये कहना चाहें कि his favourite subjects were mathematics and physics viz the exact science, यानी कि उसके जो फेवरेट सब्जेक्ट थे वो मैथमेटिक्स और फिजिक्स थे, जो कि एग्जैक्ट साइंस हैं, यानी कि जो कि सही तरीके से विज्ञान जिन्हें कहा जा सकता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बाकी हिंदी में जैसे हमें ये कहना हो कि यानी, यथा, अर्थात, नामशय या नामतः, इस तरीके से कहने के लिए Viz का इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो इस्तेमाल है वो आमतौर पर लीगल भाषा में ज़्यादा किया जाता है, यानी कि जो लीगल लैंग्वेज होती है उसमें ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इनफॉर्मल लैंग्वेज में तो हम नॉर्मली namely या that is to से और इस तरीके के और वर्ड्स का इस्तेमाल कर लेते हैं या लाइक का इस्तेमाल हम कर लेते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।